शिव पंचायत में कौन-कौन होते हैं? संकर, दुरगाजी, सूर्ज नराएन भगवान, भगवान नराएन और गणेजी महाँद। बस यह पंचायत। और परिवार में कौन-कौन होते हैं? पारवती, कार्तिके, गणेश, शिव, नन्गी। यह यह परिवार। पंचायत में सूर्य की भागी दारी जो कही गई है, कि एक बीता आपकी आगर कहीं पर आपने शिवलिंग का दर्शन करा होगा, यह ज़लाद ब्हारी है। यह पानी निकलने का इस्थान है। यहांसे जहांसे पानी मुच्छे गिर गया, और गिरने के बार जब एक बीते तक जाता है, उस एक बीते पर शूर्य नर्यन भग्वान का भाग चलू हो जाता है। बीते, क्यों कहते हैं, जिसको चर्म रोग हो जाता है, जिसका शरीर सफेद पढ़ गया, चमडी बेकार हो गई, काला पढ़ गया, शरीर में चटे पढ़ गया, कहीं शरीर में दाने पढ़ गया, पूरा चहरा बेकार हो गया, पूरा शरीर बेकार हो गया, तो क्यों कहते हैं, कि एक बीता जब पानी बह जाए, उस बहे पानी को हाथ का लेपन करकर शरीर पर लगा लिया जाता है, सरी ठीक होने लगता है, सूरी का भाग महाँ से चाली हो जाए। शीव पंचायत का बड़ा महत्वे माराजी है। अगर आप लोगों के लिंग पुराणपड़ी होगी या शीव महाँ पुरार्ण पड़ी होगी तो उसका बड़ा महत्वे माराजी हो जाते हैं, आदालत में अगर कोई केस चल रहा है, चाहे वह नोक्री से जुड़ा हुआ ह जाहे प्रोपर्टी से जुड़ा हूँ, आदालत में अगर कोई केष चल रहा है और बहुत समय से चल रहा है और उसकी कोई सफलता नहीं मिल रही। कोई सफलता नहीं मिल रही, तो शिव पंचायत के मंदर में जाकर महाराच पांच पुष्प, एक एक देवता देवी को समर्पित कर दो, और उनके चरण में मक्खन का लेपन कर दो, काय का लेपन करना है? माखन का, माखन का लेपन कर दो, और पांचो देवताओं के सामने बापिस लोट कर जाएए, वो केस विजयत अगर देगा तो आपके पक्छ में ही देगा, हार नहीं सकते, शिव पंचायत का बहुत प्रबल भावे मारा है, शिव पंचायत को सदर्ण नहीं होती है, कोई लड़का लड़की का विवा हुआ हो, तलाक हो गया हो, दूसरी बा कंदिर में बेटकर पांचो देवताओं पर जल और उस जल में चंदन मिलाकर चड़ाया जाता है महराज, केवल तीन प्रदोस चड़ा देते हैं, चोथी प्रदोस तक तो बाबा करपा ही कर देता है, शिव पंचायत का इतना मातुरे, शिव पंचायत का इतना मातुरे, शि झालो月 प्राइप ठालो